Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, जैसा कि आप ये देख रहे हैं एलईडी स्ट्रिप है LED tv की। तो ये अलग अलग साइज़ की है अलग अलग साइज़ के अकॉर्डिंग आती है। जैसे हम थर्टी टू इंच हो गया, फोर्टी इंच हो गया, फोर्टी टू इंच हो गया, जितने भी ऊपर उसी के साइज़ अलग अलग आती हैं। ये ज्वाइंट करके भी बन जाती हैं। और इसको हम repair करेंगे। होता क्या है इसमें कई बार एक ही एलईडी ख़राब रहती है तो हमें चेंज करना पड़ता है। लेकिन मैं आपको सिंगल एलईडी कैसे चेक करेंगे कि कौन सी ख़राब है और इसको कैसे चेंज करेंगे, तो पूरा इस वीडियो में बताऊंगा मैं। और अगर आपके पास एलईडी नहीं है तो आप बाईपास कैसे करेंगे। अगर आप अभी नए हैं, सीख रहे हैं, तो आपके लिए बहुत ज़रूरी वीडियो है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि हमें backlight नहीं मिल पाती है या कॉस्टली पड़ती है, तो हम ये कर सकते हैं। और सिंगल एलईडी भी आप किसी ख़राब एलईडी स्ट्रिप से जिसमें बहुत सारी ख़राब हो, एक आध ठीक हो, निकाल के लगा देंगे तो आपका काम हो जाएगा। तो पूरा वीडियो देखिए बिना स्किप किए हुए। हमारे चैनल पर आप नए हैं, अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि बहुत सारी वीडियो एलईडी एलसीडी की हम आपके लिए लाते रहते हैं। तो देखिए एलईडी चेंज, अगर आपके पास टेस्टर नहीं है एलईडी टेस्टर, तो मल्टीमीटर से भी चेक हो जाएगी। तो हमें सिंगल सिंगल एलईडी हम मल्टीमीटर से चेक कर लेंगे कि कौन सी हमें इसमें ख़राब है। तो मल्टीमीटर कंटिन्यूटी मोड पर होना चाहिए, तो आपको पता चल जाएगा, क्योंकि जो एलईडी है, एलईडी आप उसमें प्लस माइनस डायोड की तरह ही चेक करते हैं। तो ये देखिए इस तरह से अगर आपको नहीं पता चल रहा है कि प्लस किधर है, माइनस इंटरचेंज करके मल्टीमीटर का प्रोब आप चेक कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये आपको दिख नहीं रहा होगा अभी प्रॉपर, ये लाइट जल रही है। अभी मैं लाइट ऑफ करके भी आपको दिखाऊंगा। ये देखिए ग्लो हो रहा है, अब देखिए ग्लो हो रहा है, लेकिन आपको दिख नहीं रहा। मैं लाइट ऑफ कर देता हूँ, उसके बाद देखते हैं। तो देखिए लाइट ऑफ कर दिया मैंने। अब चेक करते हैं कि एलईडी ग्लो हो रही है कि नहीं। वन बाई वन सारी एलईडी चेक कर, हमें चेक करनी पड़ेंगी। जो नहीं होगी ग्लो उसको मार्क कर लेंगे, उसी को चेंज करेंगे। तो ये देखिए ग्लो हो रही है। तो अभी मैंने लाइट ऑफ करी है तो आपको क्लियर दिख रहा होगा। तो इसी तरह से हमें वन बाय वन करके एक एक एलईडी सारी चेक करनी है। ये देखिए इस तरह से। तो यहाँ पर देखिए मैंने अब ये पूरा एलईडी चेक कर लिया था और इसमें कौन सी ख़राब थी वो मैंने डायग्नोस कर लिया है। तो उसको हम चेंज करेंगे, और चेंज कैसे करना है ये भी मैं आपको बताऊंगा। बहुत इजी तरीके से चेंज हो जाता है। थोड़ा सा केयर कर, करना होता है कि कई बार जब ये देखिए ये एलईडी ख़राब है जो मैंने डायग्नोस किया हुआ है, तो इसको हम चेंज करेंगे। रिफ्लेक्टर उखाड़ना पड़ेगा आपको, फिर ये चिपक भी जाता है।
तो ये देखिए इसमें ये, ये वाली एलईडी ख़राब है। ये दोनों स्ट्रिप का मैंने डायग्नोस कर लिया है कौन सी एलईडी ख़राब है। तो इनका हम चेंज करेंगे। और कई बार क्या होता है, जैसे आप कभी देखा होगा LG में ज़्यादा प्रॉब्लम आती है कि आप वाइट वाइट सा दिखता है तो ये रिफ्लेक्टर निकल जाता है। तो आप सिंपल स्क्रीन खोल के ये रिफ्लेक्टर दोबारा चिपका चिपका देंगे तो वो सही हो जाएगा। तो ये ये भी आपको अगर दिख रहा होगा कहीं tv में तो ये प्रॉब्लम आती है, ये रिफ्लेक्टर निकल जाता है। देखिए इसका रिफ्लेक्टर मैंने निकाला हुआ है, तो अगर नहीं आपको पता चल रहा है तो ये रिफ्लेक्टर निकाल के आप ऐसे चेक कर सकते हैं इस तरह से वन बाई वन करके। लेकिन वो फिर आपको सारे रिफ्लेक्टर लगाने पड़ेंगे तो ज़्यादा लंबा काम हो जाएगा। तो इससे अच्छा है आप पीसीबी थोड़ा सा स्क्रैच कर लें और ट्रैक उसका देख लें, उसके अकॉर्डिंग प्लस माइनस से चेक कर लें। तो यहाँ पर देखिए जो ख़राब था ये मैंने निकाला हुआ है इसका रिफ्लेक्टर। तो ये देखिए यहाँ पर अब ये नहीं ग्लो हो रहा है। तो हम सिंगल एलईडी चेक करेंगे। अगर आपके पास एलईडी नहीं है तो आप इसको बाईपास भी कर सकते हैं। तो बाईपास करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, सीधा एलईडी की जगह पे जंपर लगा देना है। उस पर सोल्डर लगा देंगे और ट्रैक पास पास रहता है तो वो बाकी एलईडी ग्लो हो जाएगी, लेकिन वहाँ पर थोड़ा सा डार्कनेस आएगी। जब आप tv देखेंगे तो थोड़ी सी डार्कनेस आएगी। अगर एलईडी पास पास लगी है तो भी नहीं पता चलता है, तो आप ऐसा कर सकते हैं अगर आपको ना एलईडी मिल रही है ना स्ट्रिप मिल रही है। तो यहाँ पर देखिए सिंगल एलईडी हम चेंज करेंगे और उसके बाद फिर चेक करेंगे ग्लो हो रही है कि नहीं। तो अभी सिंपल सा हॉट गन से आप चेंज कर सकते हैं, आयरन से नहीं चेंज होगा। अगर आपके पास हॉट गन नहीं है तो आप नहीं चेंज कर पाएंगे। तो आपको हॉट एयर गन चाहिए ही, S M D rework machine. तो ये देखिए इस तरह से निकाल लेंगे एलईडी। अब जो हमारे पास ख़राब स्ट्रिप हैं उनमें से हम चेंज करेंगे। देखिए निकल गया है और बीच में देखिए थोड़ा सा गैप भी दिख रहा होगा और पीसीबी थोड़ी सी काली भी हो गई, आपको अगर दिख रहा होगा तो। लेकिन ये कोई फ़र्क नहीं पड़ता इससे, क्योंकि जो रिफ्लेक्टर होता है वो आगे की साइड में लाइट को लाइट को निक, निकालता है, तो पीछे से हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा वो जो ब्लैक सा आपको दिख रहा होगा, क्योंकि अगर आप उस पर हिट मारेंगे तो ब्लैक होगा ही होगा, येलो टाइप का। तो अब हम इसमें से जो एलईडी जिसका पीछे का एलईडी के पीछे का सर्किट लगभग सेम होना चाहिए, नहीं तो शॉर्ट हो जाता है, ये हमें ध्यान रखना है। अभी जैसे जो मैंने एलईडी निकाल के सर्किट दिखाया था उसमें दो तरह से आता है, एक में कर्व सा बना रहता है बीच में और वो एलईडी इस पे नहीं लगती है जो प्लेन होते हैं। ये देखिए ये सही है तो, और इसका पीसीबी भी सेम होता है, तो हमें ये भी देखना है, नहीं तो आपका शॉर्ट हो जाएगा जब लगाएंगे तो।
तो इस तरह से हम निकाल लेंगे। और कुछ एलईडी जो आप निकालते हैं वो मेल्ट हो जाती हैं तुरंत। तो अगर मेल्ट हो रही है एलईडी तो आप बैक साइड से हीट देंगे और आगे से थोड़ा सा जब हीट हो जाए काफ़ी तो आप एलईडी निकाल सकते हैं, जो पीसीबी के बैक साइड से हीट देते हैं तो वो मेल्ट नहीं होगा। ये आपको ध्यान रखना है, क्योंकि बहुत सारी एलईडी जैसे थोड़ा सा हीट मारेंगे मेल्ट हो जाएगी तो आप निकाल नहीं पाएंगे। तो अब यहाँ लगाने के लिए पहले पीसीबी हीट कर लें, जो सोल्डर लगा है वो मेल्ट हो जाए तो सीधा एलईडी उसी के ऊपर रख दें, क्योंकि ज़्यादा हीट करेंगे तो एलईडी आपकी थोड़ा सा काली पड़ जाएगी तो लाइट कम देगी। तो ये भी आपको ध्यान रखना है एलईडी चेंज करते समय। तो ये देखिए हमने चेंज कर दिया है एलईडी, ये देखिए ग्लो हो रही है। तो ये अब पूरी स्ट्रिप जब हम लगा देंगे tv में तो पूरी स्ट्रिप ग्लो होने लगेगी। अब ये रिफ्लेक्टर भी हम इजीली लगा लेंगे। ये देखिए इस तरह से एलईडी के ऊपर जैसे हमने निकाला था सेम उसी तरह ग्लू से लगा लेंगे। कोई सा भी फेविक्विक किसी टाइप का कोई सा भी ग्लू लेके आप लगा सकते हैं। तो जहाँ पर उसकी लेग है उसको थोड़ा सा स्क्रैच कर लीजिए, क्योंकि कई बार वो हीट करने के बाद वो चिपकता नहीं है उस पर और बर्न सा हो जाता है थोड़ा थोड़ा ग्लू उसका जो पहले का लगा हुआ होता है, तो उसको थोड़ा सा स्क्रैच कर लें। और जो उसकी लेग हैं जो रिफ्लेक्टर पे थोड़ा थोड़ा सा लेग सी निकली रहेंगी उन पे ग्लू लगा लें थोड़ा थोड़ा, और उसके बाद फिक्स करके थोड़ी देर वैसे छोड़ दें, वो अपने आप प्रॉपर लग जाएगा, फिर निकलेगा नहीं आपका। और रिफ्लेक्टर प्रॉपर काम करेगा। कोई आपको जब आप tv ऑन करेंगे तो आपको पता नहीं चलेगा कि ये सिंगल एलईडी चेंज हुई है। इस तरह से हम लगा लेंगे। ये देखिए। तो फ्रेंड्स आपने इसमें देख ही लिया होगा कि ये प्रॉब्लम किस टाइप की आ रही थी और ये सिंगल कैसे चेंज करेंगे, क्योंकि कई बार ये सिंगल के चक्कर में हमें पूरी स्ट्रिप चेंज करनी पड़ती है जो कि कॉस्टली भी पड़ता है। ये देखिए, तो यहाँ यही हमें जो पीसीबी का मैं बार-बार बोल रहा हूँ, जो बैक साइड का और पीसीबी का सर्किट है, डिज़ाइन है, उसी हिसाब से एलईडी लगी रहती है, तो हमें वो ध्यान रखना है। तो आपने देख लिया कि कैसे चेंज हो गया। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें।